अहद ब्यूटी वर्ल्ड में आपका स्वागत है दोस्तों मैं फिर से एक नया विडियो लेकर आया हूँ एक समय था जब बाल सफेध होते थे इसे भूरे बाल भी कहा जाता था किसी भी इंसान के बुड़ापे की निशानी लेकिन तब बाल पचास या साथ की उम्र के बाद परिपक्व हो जाते थे अभी ऐसा नहीं है अब स्थिती बिलकुल विप्रीथ है योवन में बुड़ापा आता है जी हाँ तीस साल की उम्र से बाल सफेध होने लगते हैं यहां यह कहना गलत नहीं होगा कि बालों का समय से पहले बुड़ा होना एक बड़ी समस्या बन अगर आप यहां दिये गए किसी भी उपाय को अपनाते हैं तो सिर्फ एक हफते में बाल काले हो सकते हैं आज मैं ऐसी ही एक रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी सबसे पहले हम लोंग को ब्लैंडर में ले लेंगे लोंग में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो सफेध बालों को सफेध करने में मदद करते हैं इसमें बालों के विकास के लिए कई आवश्यक विटामिन और खनिज होते हैं और पतले लोंग के तेल से खोपड़ी की मालिश करने से खोपड़ी में रक्त परिसंचरन को पुनह उत्पन करने में मदद मिलती हैं जिस से खोपड़ी पर ब बाल उगते हैं, बालों के रोम को मजबूत करता है, यह तेल एक प्राकृतिक मोईस्चराइजर के रूप में भी काम करता है, यह सिर्क की तवचा के रूखेपन को भी कम करता है, जिससे बाल तेजी से जड़ते हैं, फिर मैं ब्लेंडर की मदद से पाउडर बनाऊंगा, मैं इसे एक खाली प्याले में रखता हूँ 5 मिनिट में इसका पाउडर बन जाता है फिर एक सौस पैन में एक बड़ा चम्मच पाउडर ढालें मैं तुम्हें एक कप पानी दूँगा फिर मैं इसे 5 मिनिट के लिए ओवन में उबाल दूँगा उबालने के बाद मैं एक फिल्टर की मदद से चानूंगा आपके द्वारा इसे फिल्टर करने के बाद ठीक ऐसा ही हुआ है फिर मैं एक शैंपू लूँगा मैं सामगरी पूरी तरह से सामपूर में डालूँगा फिर अच्छी तरह हिलाऊंगा आईए देखे कि इसका उप्योग कैसे करें मैं इसे इस तरह से इस्तेमाल करूंगा और रोज नहाने के दोरान मालिश करूंगा मैं इसे अच्छी से धो दूंगा तो दोस्तों अगर आपको यह विडियो पसंद आया हो तो क्रिप्या लाइक करें, कमेंट करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें तो करेंगा लाइक करें प्रभब करें तो दो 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 करेंगा लाइक करेंगा